गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स क्लास सेकिंड आज के जो आपके क्यूस्टन से हो इस परकार से हैं पहला जो क्यूस्टन है जैसा हम रूटीन में चल रहे हैं फाइफ एड़ वन टूश एड़ आपको कौउनटिंग करनी है ठीक है आप्टर देन उसके बाद जो क्यूस्टन नंबर 2 है वो पूट द शाईन यह जाईन लगा नहीं है आपको है वो close होता है यहां से देखिए बंद है यह close है वो होता है smaller smaller means छोटा ठीक है और यह जो sign है यह equal बराबर एक जैसे equal means बराबर एक जैसे होते हैं जैसे हम बात करें नाइन और एट नाइन और एट में कौन बड़ा है नाइन यह आपको पता है तो मैंने आपको बताया है कि जिसकी तरफ यह मूँ खुला वागा वो बड़ा तो मूँ किसकी तरफ open करना इसका open करना है 9 की तरफ क्योंकि जिसकी तरफ open करोगे वो बड़ा होगा और जिसकी तरफ ये close होगा बंद होगा वो छोटा होगा जैसे बात करते हैं 15 and 15 ये भी 15 है और ये भी 15 है दोनों क्या है equal तो इसमें कौन सा sign आएगा equal का ठीक है इसी परकार से आपकी ये question है 58 और 69 आपको counting आती है आपको यहाँ चल रहे हैं आप 600 तक कोई दिकत नहीं है 58 और 69 तो आपको पता है कि ये तो 50 510 से ये 610 से सिधी से बात है ये बड़ा है और वेसे भी counting में ये 69, 58 के बाद में आता है तो इसकी तरफ ये mouth open हो जाएगा ठीक है एक तो ये करना है आपको उसके बाद जो है आपका अगला question है वो समझा रहा हूं में उसको ध्यान से देखेंगे number name आपको आते हैं number name लिखते हो आप 25 लिखना हो तो आप क्या लिखते हो T W E N T Y F I V E 25 5 इसे परकार से मैंने आपको बनाए है handed के चार्ट आज तो इसको लिखते कैसे हैं जैसे सबसे पहले हमारे Indian system में once होता है फिर tense फिर handed ठीक है once पे eight tense पे six और handed पे five अलग-अलग लिखें फिर मैंने इसका क्या लिख दिया number five, six, eight को एक साथ लिख दिया गया है तो ये तो once होता है ये tense होता है ये handed इन दोनों को हम एक साथ बोलेंगे six, eight, sixty, eight और ये है five five क्या है? handed तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा? five क्या है? handed five handed sixty six, eight ठीक है इसी परकार से ये भी आगे जो क्यूशन दिये गए है आपको यहाँ पे रखना है numbers में फिर इनके आगे number name लिखनी है, spelling इनकी लिखनी है ये जो है ये सारा आपका आज का homework है